दोस्तों, आज हम एक ऐसे टॉपिक पर बात करेंगे जो शायद आपके लिए उम्मीद की एक नई किरण लेके आएगा, और वो है अपने जोड़ों की मजबूती को बढ़ाने का नेचुरल तरीका, खास करके आपके कार्टिलेज और जोड़ों के ग्रीस को नेचुरली बढ़ाने का तरीका। जोड़ों का ये कार्टिलेज जो होता है दोस्तों, ये एक ऐसे कुशन की तरह होता है जो कि हमारी हड्डियों के बीच में होता है और वहाँ पर फ्रिक्शन को कम करता है और हड्डियों को आपस में रगड़ने से भी बचाता है, ताकि आप बिना किसी दर्द के, बिना किसी परेशानी के दौड़ते रहें, कूदते रहें और नाचते रहें। लेकिन क्या आपको पता है कि उम्र बढ़ने के साथ साथ ये कार्टिलेज भी घिसने लग जाती है और फिर सिलसिला शुरू होता है Joint Pain का और स्टिफनेस का। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस कार्टिलेज को घिसने से कैसे बचाया जा सकता है और कैसे घिस चुकी कार्टिलेज को और सूख चुकी ग्रीस को नेचुरली बढ़ाया जा सकता है। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। सबसे पहले आइए समझते हैं कि जॉइंट कार्टिलेज क्या चीज़ होती है। तो देखिए, किसी जॉइंट में दो हड्डियों के सिरे जहां पर मिलते हैं, वहां इनके ऊपर कुदरत ने एक रबड़ नुमा कवरिंग चढ़ाई हुई है जो कि इन हड्डियों को क्या करती है, घिसने से बचाती है और झटकों से बचाती है और फ्रिक्शन से बचाती है। और इसीलिए अगर ये किसी भी वजह से घिस जाए या वहाँ पे कोई डैमेज आ जाए तो उसकी वजह से Joint Pain होने लग जाता है। खास करके घुटनों के जो जॉइंट्स होते हैं उनके ऊपर इसका सबसे ज़्यादा इफेक्ट आता है और इसी की वजह से अक्सर ऑस्टियोआर्थराइटिस से लेकर रूमेटॉइड आर्थराइटिस तक बहुत सारी बीमारियां पैदा होने लगती हैं। लेकिन बड़ा सवाल दोस्तों ये आता है कि अगर किसी का ये कार्टिलेज डैमेज हो गया है तो इसको फर्दर डैमेज से कैसे बचाया जाए और रीजनरेट करने के लिए क्या किया जाए। तो देखिए, जो दवाएं वगैरह या फिजियोथेरेपी आज के लिए आप लेते हैं वो तो अपनी जगह इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन कुछ ऐसे सिंपल मेजर्स भी हैं जो आप इसके लिए ले सकते हैं। जैसे कि सबसे पहले तो आपको अपनी डाइट में कुछ ख़ास चेंजेस लाने होंगे जो कि आपके इन घुटनों के अंदर या अपने आपके जो भी जॉइंट्स अफेक्टेड हैं उनके अंदर जो कार्टिलेज है उसको रीजनरेट करने में आपकी मदद कर सके। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है, आपका खाना सीधे तौर पे आपके कार्टिलेज की सेहत से जुड़ा हुआ होता है और इसको अफेक्ट करता है पॉजिटिवली और निगेटिवली दोनों तरीके से। स्टडीज़ बताती हैं कि कुछ खास तरह के न्यूट्रिएंट्स जैसे कि कोलेजन, Glucosamine और कॉन्ड्राइटिन और ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स, ये सब जो ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपके कार्टिलेज को जवान और मजबूत बनाए रखते हैं। तो चलिए देखते हैं कि हम अपनी डाइट में इनको कैसे शामिल कर सकते हैं और हमारे जोड़ों को कैसे ज़्यादा मजबूत और लचीला बना सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कोलेजन की। कोलेजन दोस्तों एक ऐसा प्रोटीन है जो हमारे कार्टिलेज को बनाने में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये कार्टिलेज को स्ट्रेंथ देता है और इलास्टिसिटी देता है, जो कि आपके जोड़ों को स्मूथ मूवमेंट देने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। अब आप पूछेंगे कि कोलेजन हमें कहाँ से मिलेगा, तो इसका जवाब है कि आपके किचन के अंदर।
जी हाँ दोस्तों, चिकन ब्रोथ, फिश और सिट्रस फ्रूट्स जैसे कि ऑरेंजेस, ये सब चीज़ें कोलेजन को बूस्ट करती हैं और इनको अपनी डाइट में शामिल करने से हम अपनी बॉडी के अंदर कोलेजन के प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं। लेकिन सिर्फ कोलेजन ही काफ़ी नहीं है दोस्तों, इसके साथ साथ कुछ दूसरे न्यूट्रिएंट्स जैसे कि Glucosamine और कॉन्ड्राइटिन, जो कि अगेन कार्टिलेज को बनाने के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं और उसको रिपेयर भी करते हैं और जोड़ों के अंदर ग्रीस को भी बढ़ाते हैं, इनकी भी ज़रूरत हमारी बॉडी को काफ़ी ज़्यादा होती है आपके टूट चुके कार्टिलेज को, घिस चुके कार्टिलेज को और हड्डियों में ग्रीस बढ़ाने के लिए। इसके अलावा ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स जो कि सामन फिश, नट्स और सीड्स के अंदर पाए जाते हैं, ये इन्फ्लामेशन को कम करते हैं और आपके घुटनों के अंदर चिकनाई को भी बढ़ाते हैं, तो इनको लेने से भी आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों कोशिश कीजिए एक बैलेंस्ड डाइट की जिसमें ये सभी न्यूट्रिएंट्स हों, वैरायटी ऑफ फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हों, नट्स हों और लीन प्रोटीन भी हो, ताकि आपके जोड़ हमेशा हेल्दी रह सकें। वैसे कई बार डाइट की मदद से इन न्यूट्रिएंट्स को सही से लेना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। ऐसे में अगर आप चाहें तो सप्लीमेंट्स का सहारा भी ले सकते हैं। ऐसा ही एक सप्लीमेंट है दोस्तों Fytika Flexi Move tablet. Flexi Move tablet आपकी बोन्स और जॉइंट्स को सपोर्ट करती है, जिससे जॉइंट में स्टिफनेस, दर्द और सूजन धीरे-धीरे कम होने लगती है। ये एक powerful four in one formula है जिसमें Glucosamine, Rosehip Powder Extract, Boswellia Serrata और Sodium Hyaluronate यूज किया जाता है। Glucosamine डैमेज हो चुकी कार्टिलेज को हील करता है। Rosehip extract anti inflammatory होता है जो कि जोड़ों के दर्द और सूजन को कम करने का काम करता है। Boswellia Serrata यानी शलाकी जिसको आयुर्वेद में कहते हैं, ये एक ऐसी हर्ब है जो कि हर तरह के Joint Pain के लिए हजारों साल से यूज होती आई है। और Sodium Hyaluronate की अगर बात की जाए तो ये जोड़ों के अंदर ग्रीस को बढ़ाने का काम करता है, चिकनाई को बढ़ाता है। यानी इन शॉर्ट अगर कहा जाए तो ये सभी चीज़ें आपके जॉइंट्स को 360 डिग्री प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती हैं और आपको लॉन्ग लास्टिंग रिलीफ देती हैं। एक बात ध्यान देने वाली दोस्तों ये है कि ये जो प्रोडक्ट है ये कोई पेन किलर नहीं है, दर्द निवारक गोली नहीं है और इसे लेने से आपको तुरंत आराम नहीं मिलेगा। ये एक ऐसा सप्लीमेंट है जो आपके जोड़ों को अंदर से ठीक करने का काम करता है, जिससे नेचुरली धीरे-धीरे आपका पेन कम होने लगता है और जोड़ हील होते हैं। आपको चलने फिरने में इससे काफ़ी ज़्यादा आसानी होती है और लॉन्ग लास्टिंग रिलीफ मिलता है। इस सप्लीमेंट की डोज भी बहुत ही सिंपल है। आपको बस एक टैबलेट सुबह नाश्ता करने के आधा घंटे बाद और एक टैबलेट रात को खाना खाने के आधा घंटे बाद लेनी होती है। इफेक्टिव रिजल्ट्स के लिए मैं रिकमेंड करूंगा कि आप 90 डेज तक इसको इस्तेमाल ज़रूर करें ताकि आपको प्रॉपर रिजल्ट्स जो हैं वो देखने को मिल सकें। इसके सभी लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां से क्लिक करके अगर आप चाहें तो इसको परचेज भी कर सकते हैं या पहले चाहें तो इसके बारे में और ज़्यादा स्टडी भी कर सकते हैं और अगर आपको सही लगे तो इसको ऑर्डर भी कर सकते हैं।
डाइट के बाद दूसरा इंपॉर्टेंट मेजर है कि अपने जॉइंट्स को लो इम्पैक्ट एक्सरसाइजेस की मदद से धीरे धीरे स्ट्रॉन्ग और फ्लेक्सिबल बनाया जाए। अगर आपको दोस्तों अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है तो आपको कोई भी एक्सरसाइज नहीं करनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि कुछ भी कर लिया, आपको जो है हमेशा लो इम्पैक्ट एक्सरसाइजेस ही करनी चाहिए जो आपके जोड़ों को नुकसान पहुंचाए बिना उन्हें मजबूत बनाए। अब आप पूछेंगे कि लो इम्पैक्ट एक्सरसाइजेस कौन कौन सी होती हैं, ये तो आपने बताया ही नहीं। तो जान लीजिए कि सबसे पहले तो आप स्विमिंग कर सकते हैं। स्विमिंग एक ऐसी एक्सरसाइज है जो पानी के जेंटल रेजिस्टेंस की वजह से आपके जोड़ों को वर्कआउट तो देती है, लेकिन इन पर ज़्यादा जोर नहीं डलती है। इसके अलावा आप चाहें तो साइकिलिंग भी कर सकते हैं। ये भी एक लो इम्पैक्ट एक्सरसाइज है जो कि आपके घुटनों को स्मूथ मूवमेंट देती है, वहाँ पर झटका या कोई जोर वगैरह इससे नहीं पड़ता है। और लास्टली आप अगर चाहें तो योगा भी कर सकते हैं। ये योगा जो होता है ये न सिर्फ आपके मन को शांत करता है बल्कि आपकी लिगामेंट्स को और टेंडन्स को स्ट्रेच भी करता है, जोड़ों के अंदर ब्लड सर्कुलेशन को भी बढ़ाता है, फ्लेक्सिबिलिटी को भी बढ़ाता है और आपके जोड़ों को मजबूत भी बनाता है। लेकिन सवाल ये उठता है कि ये एक्सरसाइजेस कार्टिलेज के लिए इतनी ज़्यादा बेनिफिशियल आखिर क्यों होते हैं? रिसर्च बताती है दोस्तों कि जब हम लो इम्पैक्ट एक्सरसाइजेस करते हैं तो हमारी बॉडी साइनोवियल फ्लूइड को प्रोड्यूस करती है, यानी जोड़ों में पाए जाने वाला जो ग्रीस होता है इसको रिलीज करती है, जो कि हमारे जोड़ों को ल्यूब्रिकेट करता है और नरिशमेंट भी देता है। और इस तरह से ये एक्सरसाइजेस ना सिर्फ जोड़ों को फ्लेक्सिबिलिटी देती हैं, ना सिर्फ उनको मजबूत बनाती हैं, बल्कि कार्टिलेज को डैमेज होने से भी बचाने का काम करती हैं। अब बात आती है कि इन्हें डेली रूटीन में अपने हम कैसे शामिल करें। तो इसके लिए मैं आपको थोड़े से टिप्स दे देता हूँ प्रैक्टिकली कि आप क्या करें। जब सुबह उठते हैं तो सबसे पहले आप आधा घंटे की वॉक कर लें या फिर आप चाहें तो थोड़ी बहुत स्विमिंग कर लें अगर अवेलेबल है तो। इसके अलावा ऑफिस में आप सारा दिन बैठे रहते हैं, वहाँ बीच बीच में आप थोड़ा सा उठें, थोड़ा चल फिर लें, स्ट्रेच कर लें और फिर रात को सोने से पहले पंद्रह मिनट आप योगा भी ज़रूर करें। इससे क्या होगा कि आपका माइंड तो रिलैक्स होगा ही, बॉडी तो रिलैक्स होगी ही, साथ साथ आपके जो जोड़ हैं वो भी हेल्दी बनेंगे और स्ट्रांग बनेंगे। एक्सरसाइज के बाद दोस्तों चलिए बात करते हैं टॉप फाइव सुपर फूड्स की, जो कि आपके कार्टिलेज के लिए सुपर बेनिफिशियल होते हैं। तो ध्यान से सुनिए क्योंकि ये जानकारी आपके जोड़ों के लिए एक गेम चेंजर भी साबित हो सकती है। सबसे पहला सुपर फूड जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो है अनार, यानी कि पोमेग्रेनेट। दोस्तों अनार को अक्सर हम लोग बॉडी में खून बढ़ाने के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये आपके जोड़ों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। अनार में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं जो कि आपके जोड़ों की सूजन को कम करते हैं और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस यानी जो शारीरिक तनाव होता है, सेलुलर डैमेज होता है, उससे भी लड़ने में मदद करते हैं। एक रिसर्च के अनुसार अनार का जूस पीने से कार्टिलेज के डैमेज को रोका भी जा सकता है और जो ऑलरेडी डैमेज हो चुका है उसको रिपेयर भी किया जा सकता है। दूसरी चीज़ है दोस्तों ऑरेंजेस यानी कि संतरा। संतरा विटामिन सी से भरपूर होता है और ये ना सिर्फ आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है बल्कि कोलेजन सिंथेसिस करने में भी आपकी मदद करता है। कोलेजन जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कार्टिलेज को स्ट्रॉन्ग और लचीला बनाने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो संतरा लेने से आपको ये फ़ायदा भी मिलेगा।
इसके बाद नंबर आता है दोस्तों डार्क लीफी ग्रीन वेजिटेबल्स का, जैसे कि पालक, शलजम और बथुआ। ये हरी भरी जो सब्जियां होती हैं दोस्तों विटामिन ई से और कैल्शियम से भरपूर होती हैं और आपके कार्टिलेज को प्रिजर्व करने के लिए एसेंशियल होती हैं। अपने रोज़ की सलाद में आप इनको ज़रूर शामिल कीजिए, या फिर आप चाहें तो एक टेस्टी सा साग बनाकर भी हफ्ते में एक या दो बार इनको आप खा सकते हैं, इनका मज़ा ले सकते हैं। इसके अलावा अगर स्पेसिफिक हर्ब्स की बात की जाए तो टर्मरिक और जिंजर यानी कि हल्दी और अदरक, ये दोनों चीज़ें जोड़ों के दर्द के लिए और कार्टिलेज को रिपेयर करने के लिए बहुत ही बढ़िया होती हैं। इनके एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ से तो आप वाकिफ़ हैं ही, और इन्हीं की वजह से जो है आपके Joint Pain में और जो सूख चुकी ग्रीस है उसको कम करने में, दर्द को ठीक करने में आपको आराम मिलता है। एक ग्लास हल्दी वाला दूध रात को सोने से पहले अगर आप पीते हैं तो उससे आपको काफ़ी ज़्यादा आराम मिलेगा जोड़ों के दर्द में भी, और आपको नींद भी इससे अच्छी आएगी। इसके अलावा अदरक का पानी जो होता है, अगर ये दिन में आप दो टाइम एक एक कप ले लेते हैं खाना खाने के बाद, तो इससे भी आपको जोड़ों के दर्द में काफ़ी आराम मिलता है और आपका डाइजेशन भी इससे इंप्रूव होता है। लास्टली हमारा जो पांचवा आइटम है दोस्तों वो है ग्रीन टी। ग्रीन टी में कैटेकिन्स नाम के कुछ ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो आपके कार्टिलेज के लिए एक प्रोटेक्टिव शील्ड की तरह काम करते हैं। दिन में दो बार एक कप ग्रीन टी पीने से आप अपने कार्टिलेज को ख़राब होने से बचा भी सकते हैं और काफ़ी हद तक जो कार्टिलेज ख़राब हो चुका है, घिस चुका है, उसको भी रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों डाइट में कुछ ख़ास किस्म की चीज़ों को शामिल करके, लो इम्पैक्ट एक्सरसाइजेस करके और इन पांच सुपर फूड्स को अपनाकर जोड़ों की सूख चुकी ग्रीस, डैमेज हो चुके कार्टिलेज और दर्द से काफ़ी हद तक छुटकारा पाया जा सकता है। याद रखिए, अगर आप जोड़ों के दर्द को हमेशा के लिए बाय बाय कहना चाहते हैं, इससे छुटकारा पाना चाहते हैं, तो अपनी ज़िंदगी में ये पॉजिटिव चेंजेस आपको लाने ही होंगे। अदरवाइज़ जैसे चल रहा है वैसे ही चलता रहेगा, आप दवाइयों पर डिपेंडेंट रहेंगे और ज़िंदगी यूं ही खिंचती रहेगी। मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो दोस्तों आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं, इस तरह की वीडियोस और भी देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कीजिए। खास करके अगर कोई जोड़ों के दर्द से परेशान है तो उसके साथ तो ज़रूर शेयर कीजिए ताकि वो इससे कुछ नया हासिल कर सके, कुछ नया सीख सके और अपने इस जोड़ों के दर्द को बेहतर तरीके से मैनेज कर सके। चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.